सूरत के डुमस रोट विस्तार में एक मेगा फैसन होलिक सो 2019 का आयोजन किया गया ये आयोजित फैसन सो के डिरेक्टर और फाउंडर आकांगशा चोहांद्वार आइसकार एकरम के बारे में विशेज जानकारी दी गई आपको बता दे कि फैसन होलिक सो के डिरेक्टर और फाउंडर आकांगशा चोहांद्वार बताया गया कि ये पूरा सो सहर में एक नई यूद को री प्रेजन्ट कर उन्हें जीवन में आगे बढ़ने की एक नई दिसा दे कर एक नई सोच पैदा करेगा और काश टूर पर गर्ल्स के लिए सो यूज सोच को बदलना चाहता है इस सो में सभी मीडल क्लास फैमेली के लोगों ने पार्टिसिपेट किया और रैंप वॉक किया इस सो के जरीए काफी नए नए लोग एक प्लेटफॉर्म पर इखटा हुए और सभी ने अपना टेलेंट दिखा कर वहां उपस्तेच सभी लोगों के मनमुग्द किये इस सो में मेकप आटिस और फैशन डिजाइनरं से जुड़े सभी लोगों ने बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया और कारिक्रम की शोबा बढ़ाई सब्सक्राइब कर रहा है तो यहां पर जो टैलेंट है उसको हम लोगों को किया चाहा है लोगों को मैं यही कहना चाहूँँगी कि जो वो लोग fashion related सोचते हैं industry के बारे में Glamour industry के बारे में कि this industry is not good तो आजरे वोंट कि यह इस यही दिस नहीं जैसा आपने सोचा हूआ है इसमें भी बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं बहुत बास्ट है इंडस्ट्री भी तो यहां पर आपने आपको रिप्रेजेंट कर सकते हो और अपने करियर को एक नया बूस्ट दे सकते हो जिन लोगों ने पार्टिसिपेट किया उन लोगों को मैं सिफ आल दे बैस कहना चाहूंगी कि आज आप सबका एक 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 जाने वाला है और आई होब कि वो सारे इस एक्जाम में पास हो जाए कि आपका नहीं है मेरी होबी है मॉडिलिंग इसलिए मैं पार्टिसिपेट किया है हमें अगले दो दिन बुलाया गया था गुरुमिंग के लिए वस वही पे थोड़ी गणी प्रेक्टिस हो बहुत ही अच्छा लग रहा है केमेरा में अश्वा कुरेशी के साथ परविन पठान समाचार इंडिया नियूस सूरत